नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल study 4 win में। और आप लोगों की भारी डिमांड पे कि मैम हमको sandhi का वीडियो चाहिए, वो भी ऐसा जिसमें हम बहुत ही कम समय में पूरी sandhi को समझ सकें, एक ऐसी trick आप लेकर आइए जिससे हम sandhi को एग्ज़ाम में बस देखते ही पहचान लें। तो आप लोगों की भारी डिमांड पर ये वीडियो मैं लेकर आई हूँ और उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगा। देखिए क्या होता है कि sandhi एक ऐसा टॉपिक होता है जो हर एक एग्ज़ाम में पूछा जाता है, ठीक है। और ये एक ऐसा टॉपिक होता है जो आपको काफ़ी ज़्यादा परेशान भी करता है, डराता है, लेकिन इस टॉपिक की वजह से आपको अपने नंबर गंवाने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि ये जितना ज़्यादा कठिन दिखता है उतना ही ज़्यादा सरलता से आप पहचान सकते हैं। देखिए एग्ज़ाम में आपको कोई नियम नहीं लिखना, कुछ नहीं करना है, आपको सिर्फ और सिर्फ उस शब्द के अंतर्गत आने वाली sandhi को पहचान कर सिर्फ उस पर टिक लगाना है और इतने छोटे से काम के लिए आप अपना इतना बड़ा नंबर नहीं गंवा सकते। तो आज मैं आपको बताने जा रही हूँ एक ऐसी शानदार trick जिस trick के बाद आपको कभी भी कोई भी कंफ्यूजन होगा ही नहीं, क्योंकि इस trick के बाद आप कभी कोई गलती करेंगे ही नहीं। नियम बहुत हैं और आपने पढ़े भी आज तक बहुत बार होंगे, पहली बार आप sandhi टॉपिक आज यहाँ पर नहीं पढ़ने बैठे होंगे। मुझे पूरी उम्मीद है कि जो भी ये वीडियो देख रहा है वो आज से पहले कम से कम सौ बार sandhi पढ़ चुका होगा, लेकिन फिर भी उसको आज तक sandhi के टॉपिक पे कंफ्यूजन बना होगा, लेकिन आज के बाद आपका कोई कंफ्यूजन नहीं रहने वाला। तो अब बिना किसी देरी के मैं आपको बताने जा रही हूँ कि आपको कैसे एक छोटी-छोटी सी ट्रिक्स को याद रखना है और अपने sandhi के क्वेश्चन को कभी भी आज के बाद ज़िंदगी में गलत नहीं होने देना है। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज का वीडियो। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। ओके, तो देखिए पहली आपकी जो sandhi आती है जैसे कि होती है स्वर sandhi, ठीक है। ये आपको पता है कि तीन तरह की संधियां होती हैं, स्वर, व्यंजन और विसर्ग। स्वर sandhi के अंतर्गत आपकी पांच sandhi आती हैं, दीर्घ sandhi, गुण sandhi, वृद्धि sandhi, यण sandhi और अयादि sandhi. सबसे पहले इस sandhi की आपकी जो स्वर sandhi होती है उस स्वर sandhi के अंतर्गत आपकी आ जाती है दीर्घ sandhi, ठीक है। तो दीर्घ का मतलब क्या होता है? दीर्घ का मतलब होता है बड़ा, दीर्घ का मतलब बड़ा, लघु का मतलब छोटा। तो दीर्घ यानी बड़ा, तो trick इसकी क्या है कि बड़ी मात्रा, यानी जहां पर भी शब्द में अगर आपको बड़ी मात्रा दिखाई दे रही है, बड़ा आ, बड़ा ऊ, बड़ी ई, तो आप तुरंत समझ जाइए कि वहां पर दीर्घ sandhi है, इसके अलावा और कोई sandhi हो ही नहीं सकती है।
जैसे आप इसे इन उदाहरणों से समझ सकते हैं, जैसे भानुदय, विद्यालय और परीक्षा। भानुदय बड़े ऊ की मात्रा, विद्यालय बड़े आ का मात्रा, परीक्षा बड़ी ई की मात्रा, यानी दीर्घ। दीर्घ का मतलब क्या होता है? बड़ा। और जहाँ पर भी आपकी बड़ी मात्रा आए, बस आप सबसे पहले उसमें यही देखिए कि क्या इस शब्द में कहीं बड़ी मात्रा तो नहीं आ रही है। फिर चाहे आपकी वो बड़ी मात्रा बड़े ऊ की हो, बड़े आ की हो, बड़ी ई की हो, कोई भी मात्रा हो, यदि मात्रा बड़ी है तो आपकी दीर्घ संधि होगी ही होगी। इसमें आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। दूसरी आपकी आती है गुण संधि। गुण संधि, गुण का मतलब क्या होता है? तो आप इसे एक समझ लीजिए एक मात्रा, यानी ए और औ, यानी आप ऐसे समझ लीजिए गुण। मान लीजिए कोई व्यक्ति है, उसमें कितनी भी बुराइयां हों, पर एक ना एक गुण तो ज़रूर होता है। और एक गुण, ठीक है, आप ऐसे याद कर लीजिए कि हर व्यक्ति में एक गुण होता है, तो एक गुण यानी एक मात्रा। इसकी trick आपकी क्या है? एक गुण एक मात्रा, ठीक। एक मात्रा, जहां पर आपको किसी शब्द में एक मात्रा दिखाई दे, आपका कोई भी शब्द लिखा है और इस शब्द को जो आप लाइन खींचकर लिखते हो और इसके ऊपर आपको एक मात्रा दिख रही है, तो तुरंत आप गुण संधि लगा दीजिए। इन संधियों की trick में आपको संधि के नियम याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपसे जब क्वेश्चन में नियम पूछा जाए तभी आपको नियम याद करने की ज़रूरत है। लेकिन अगर आपसे कोई शब्द देकर कह दिया जाए कि बताइए इस शब्द में कौन सी संधि है, उस समय आपको नियम याद नहीं रखने, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स बस इसमें ही परेशान रहते हैं। छोटा आ छोटा आ मिलता है तो बड़ा आ बनता है, तो वो दीर्घ संधि होती है। ई का या, उ का वा, री का रा, री का ला होता है। तो ऐ, ओ, अव, आव, मतलब इतने नियम हैं, इतने ज़्यादा नियम हैं कि वो आपके माइंड में जाकर आपको पूरी तरीके से कंफ्यूज कर देते हैं और जो चीज़ें आपको आती हैं वो भी आप भूल जाते हैं। तो अब आपको उन नियमों में फंसकर अपना समय बर्बाद करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। सिर्फ एक छोटी-छोटी सी ट्रिक्स को समझिए और अपने क्वेश्चन को सही कीजिए। जहाँ पर भी आपको एक मात्रा दिखाई दे, उस एक मात्रा को तुरंत देखकर आप गुण संधि पर टिक कर दीजिए। कुछ भी नहीं सोचना है। जैसे परमेश्वर एक मात्रा, महोदय ऊपर एक मात्रा, जैसे ही एक मात्रा दिखाई देती है आप तुरंत एक व्यक्ति एक गुण, हर व्यक्ति में एक ना एक गुण जरूर और एक मात्रा, तो जैसे ही आ जाए एक मात्रा, वैसे ही आपकी हो जाएगी गुण संधि। अब अगर किसी व्यक्ति के गुण में वृद्धि कर दी जाए, है ना, मान लीजिए गुण था, अब हर व्यक्ति में एक ना एक गुण जरूर होता है, तो एक मात्रा लगाई। अब उसके गुण में अगर हम वृद्धि कर देंगे तो वृद्धि करने पर एक और मात्रा लग जाएगी। तो जैसे ही वृद्धि करने पर मात्रा दिखाई दे दो, तो संधि हो जाएगी वृद्धि संधि। जैसे ही एक मात्रा में वृद्धि करेंगे, एक मात्रा से वृद्धि करके मात्रा को दो करेंगे, दो मात्रा करेंगे, संख्या करेंगे दो, तो दो मात्रा होने पर आपकी संधि हो जाएगी वृद्धि संधि। देखिए वृद्धि संधि में आपको जब ऐ और औ की मात्रा दिखाई दे, दो मात्राएं दिखाई दे, तो तुरंत आप वृद्धि संधि पर टिक कर दीजिए। जैसे सदैव, सदा धन एव सदैव, ठीक है, वनौषधि, वनधन औषधि, वनौषधि, वनौषधि, दो मात्राएं, एक धन एक एक एक, दो मात्राएं। यानी जैसे ही आपको दो मात्राएं दिखाई दें, आपकी संधि तुरंत वृद्धि संधि हो जाएगी। कुछ भी नहीं सोचना है, एक मिनट भी अपना समय बर्बाद नहीं करना है, नष्ट नहीं करना है, और तुरंत आपको वृद्धि संधि पर टिक कर देना है। यही इसकी trick है कि इसमें होती हैं दो मात्राएं। अगली संधि पहचानने के लिए आपको trick अपनानी पड़ेगी यण संधि, ठीक है। या से शुरू होता है, एको यण चीज का सूत्र है, वृद्धि का वृद्धि रेची, गुण संधि का आध गुणा और दीर्घ आपका अकः सवर्णे दीर्घ, अयादि अचयवा यावा सूत्र भी आप याद करते जाइए। तो यण संधि में जब आप आते हैं तो यण संधि में आप या, या से शुरू हो रही है तो यावरा, ठीक है, यानी यावरा इनके पहले जैसे ही आप देखें यण संधि यवरा या य, तो यण संधि से जैसे ही या व रा के पहले अगर कोई आधा शब्द आ जाए, trick क्या है, कोई आधा शब्द आए, ठीक, तो तुरंत आप समझ जाइए कि यहाँ पर यण संधि है, लेकिन या व रा के पहले, जैसे प्रत्येक, स्वागत इत्यादि, प्रतिधन एक प्रत्येक, सुधनागत स्वागत, इतिधनादि इत्यादि। तो तुरंत जैसे ही आपका आधा कुछ आता है, कोई आधा वर्ण आपका आ जाता है, जैसे प्रत्येक ता आधाया, स्वागत में सा आधाया, इत्यादि में ता आधाया, तो और ये किसके पहले आया आपके, देखिए यहाँ पर या के पहले, यहाँ पर वा के पहले, यहाँ पर या के पहले, तो या वा और रा के पहले जब आपका आधा वर्ण आ जाता है, कोई आधा वर्ण आ जाए, तो वहां पर आप तुरंत समझ लीजिए कि यहाँ आपकी यण संधि हो जाएगी। कहीं कोई नियमों में जाने की आपको आवश्यकता ही नहीं है, आपको नियमों के अंदर जाना ही नहीं है। मैं ये नहीं कहती कि आप नियम मत पढ़िए, नियम पढ़िए, ज़रूर पढ़िए, क्योंकि नियमों से ही आपको कई उदाहरण आपके दिमाग में क्लियर होंगे। लेकिन ये trick सिर्फ आपको परीक्षा में भ्रम से निकालने के लिए है कि जब कभी स्थिति ऐसी उत्पन्न हो जाए कि आप भ्रम की स्थिति में आ जाएं, कि कहीं इसमें ये संधि तो नहीं, कहीं ये वाली संधि तो नहीं। तो उस समय आप इस trick को लगा के अपने पढ़े हुए नियमों के साथ इस trick को अप्लाई करके आप अपने उत्तर को सही कर सकते हैं। तो नियम भी पढ़ें और ये trick भी दिमाग में रखें, तो इससे आपकी प्रश्न गलत होने की संभावना ना के बराबर हो जाएगी, बिल्कुल भी आपके क्वेश्चन गलत नहीं होंगे। तो जब आपका या व रा के पहले आधा वर्ण आ जाता है तो आपकी वहाँ पर यण संधि हो जाएगी। अब बात करते हैं अपनी स्वर संधि की, लास्ट संधि यानी अयादि संधि की। तो अयादि संधि एच आई वाई या वाह, इसका सूत्र है। तो अयादि संधि में क्या होता है? आय, आय, अब, आब, ये इनका तो उच्चारण होता है। ये जो शब्द आपके आते हैं, वर्ण आपके आते हैं, इन वर्णों का उच्चारण होता है। आए, आए, अब, आब, ये वर्ण आते हैं। और trick क्या अप्लाई करेंगे इसमें? इसमें trick आपकी अप्लाई होगी कि ए, आई, ओ, आओ की मात्रा नहीं आती है। जैसे मैंने गुण संधि में बताया एक मात्रा आएगी, वृद्धि संधि में बताया दो मात्रा आएंगी, लेकिन दीर्घ संधि में मैंने बताया आपकी बड़ी मात्रा आएगी, है ना। लेकिन इसमें क्या होता है कि इसमें आपकी कोई मात्रा नहीं आती है। तो उनमें मात्राएं आती हैं लेकिन इसमें मात्रा नहीं आती है, तो इसमें आपको मात्रा नहीं दिखाई देगी, कोई भी बड़ी मात्रा आपको नहीं दिखाई देगी। और इसके साथ एक trick और अप्लाई होती है कि अधिकतम आपके तीन अक्षर का शब्द रहता है। नब्बे प्रतिशत आपकी जो अयादि संधि होती है उसमें आपको तीन अक्षर का शब्द मिलेगा। उदाहरण के माध्यम से इसको समझेंगे, जैसे नयन, नेधन अन नयन, शयन शेधनन शयन, नायिका नयधन एका नायिका, आपका पावका। तो इनमें आप देख रहे हैं, एक तो उच्चारण पहले ध्यान दीजिए, आय नय, शयन शयन आय, नायिका आय नाय, आव पावक आव पाव। तो ये एक तो आपके उच्चारण आ रहे हैं और इन उच्चारणों के साथ आप इन सभी शब्दों में देखिए, मैंने क्या कहा, ए आई ओ औ की मात्रा नहीं है। देखिए इन किसी भी शब्द में ए आई ओ औ की मात्रा नहीं है और अधिकतम तीन अक्षर का शब्द है, और देखिए अधिकतम आपका तीन अक्षर का शब्द है। तो ये trick आपको अयादि संधि के लिए याद रखनी है कि अगर ऐसी चीज़ें आ रही हैं तो संधि आपकी अयादि हो जाएगी।
कि आपको ये नहीं याद रखना है कि इसके बाद ये आ रहा तो ए का आए ओ का ओ आब आब हो जाता है। इतना अगर आप याद नहीं रख पा रहे हैं, भूल जा रहे हैं, आपके दिमाग से निकल जा रहा है, उस स्थिति में आप अपनी संधि कैसे सही करेंगे? तो आप याद रखेंगे कि ए आई ओ औ की मात्रा नहीं आती है और अधिकतम तीन अक्षर का शब्द आपका दिया होता है, तो इस स्थिति में आपकी संधि हो जाती है अयादि संधि। ठीक, ये याद रखिएगा। तो यहाँ पर आपकी संधि कौन सी पूरी हो गई? स्वर संधि पूरी हो गई। अब हम बात करेंगे व्यंजन संधि और विसर्ग संधि की। स्वर संधि की trick तो आपने समझ ली कि स्वर संधि को हम इस स्थिति से समझ सकते हैं। अब बात करेंगे हम व्यंजन संधि की, लेकिन उससे पहले वीडियो अगर लाइक ना किया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताना चाहूँगी कि हमारे चैनल पर डेली शाम को साढ़े सात बजे लाइव क्लास चलती है, उसे भी आप ज़रूर ज्वाइन कीजिए और साढ़े नौ बजे भी हमारा वीडियो आता है, उसको भी आप ज़रूर देखिए। तो प्लीज़ आप कोई भी वीडियो मिस मत कीजिए क्योंकि सारे वीडियोस टॉप मोस्ट वीडियोस हैं, आपके लिए बहुत बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल हैं। तो प्लीज़ आप सारे वीडियोस टाइम टू टाइम ज़रूर देखिए क्योंकि हम लोग कोशिश कर रहे हैं आप लोगों के समय को बचाने की, ट्रिक्स के माध्यम से, सूत्रों के माध्यम से आपको कॉन्सेप्ट को समझाने की। तो प्लीज़ सारे वीडियोज़ आप ज़रूर देखिए, वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि सारे लोग आपके मित्र भाई बंधु जो भी हैं वो इन ट्रिक्स को समझकर उनके भी क्वेश्चन सही हो जाए, उनका भी थोड़ा सा भला हो जाए, ठीक है ना। तो वीडियो लाइक करते चलिए और सबका भला करते चलिए। चलिए तो अब इसी के साथ हम समझ लेते हैं अपनी आगे की संधि जो कि है व्यंजन संधि। तो देखिए व्यंजन संधि में क्या है, क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग, पा वर्ग, यानी इनमें आपके व्यंजन, यही तो आपके 25 व्यंजन मेन होते हैं इन वर्गों के अंतर्गत जो आपके वर्ग आते हैं, इन वर्गों के अंतर्गत कौन से 25 वर्ण हैं, यही तो है। तो इनमें आप अब याद क्या रखते हैं, व्यंजन संधि तो बहुत ही ज़्यादा आपको परेशान करती है कि कोई वर्ण है अगर तो उसमें जैसे मैं ये उदाहरण के द्वारा आपको समझा देती हूँ यहाँ पर। जैसे मान लीजिए मैंने एक उदाहरण ये लिया है, दिक प्लस अंबर, दिगंबर। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं कि अगर आपका ये जो वर्ण है और इसमें आपका स्वर से मतलब मिल रहा है तो आप क्या कर देते हैं, इसमें आपका तीसरा वर्ण हो जाता है, यानी का का गा हो जाता है, का का गा हो जाएगा, ता का दा हो जाएगा, पा का बा हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ें आपकी आ जाती हैं, ठीक है। तो आपको एक तो ये नियम याद रखना होता है, एक आपका होता है मतलब उसी वर्ग का आपका तीसरा बन जाता है और उसी वर्ग का आपका पांचवा वर्ण भी बनता है।
लेकिन उस स्थिति में अगर आपको नियम याद नहीं रह पा रहा है तब आप क्या trick अप्लाई करेंगे? तो व्यंजन संधि के लिए आप सीधी सीधी सी trick ये अप्लाई कर लीजिए कि अगर व्यंजन संधि है तो व्यंजन ही तो होगा ना भाई। अगर मान लीजिए आपकी व्यंजन संधि आ रही है तो उसमें आपका व्यंजन ही होगा, यानी कि जो व्यंजन आपका मैच कर रहा है, जो व्यंजन आपका जोड़ा जा रहा है वो स्वर ना होकर व्यंजन होगा। यानी कोई भी चीज़, अगर मैंने क्या कहा, जो स्वर संधि आपकी आ रही थी वहाँ पर आपके स्वर जुड़ रहे थे, लेकिन व्यंजन संधि की आपकी trick यही है कि आपका जो जुड़ेगा वो व्यंजन होगा और वो व्यंजन जो होगा वो आपके इन्हीं वर्गों में से आएगा। तो आप याद रखिए कि अगर आपके इन वर्गों में से कोई वर्ण आ रहा है तो आपकी संधि व्यंजन संधि होगी। ठीक, अब आपकी लास्ट संधि बचती है विसर्ग संधि। तो विसर्ग संधि को भी समझ लीजिए। देखिए विसर्ग संधि में क्या होता है, विसर्ग लगी होती है। ऑब्वियस सी बात है कि विसर्ग संधि है तो विसर्गें तो लगी ही होंगी। लेकिन देखिए आपसे कभी ऐसे नहीं पूछ दिया जाएगा कि आपको मुनि ही ध्वनीश्वर दे दिया, हरि ही धनचंद्र दे दिया और पूछ लिया कि ये कौन सी संधि है। तो भैया ये तो कोई छोटा सा बच्चा भी देखकर बता देगा, अगर उसको बता दिया जाए कि बेटा ऐसी बिंदी रखी होगी ना तो ये वाला टिक करना है, तो वो भी बता देगा कि हाँ भैया इसमें तो ये सही है। तो आपसे ये तो पूछने से रहे वो वो क्या पूछेंगे, वो पूछेंगे कि हरिश्चंद्र में कौन सी संधि है, मुनीश्वर में कौन सी संधि है। अब यहाँ तो भैया विसर्ग नहीं दिख रही है, तो अब क्या करें, व्यंजन लगाएं क्या, क्या व्यंजन संधि हो सकता है इसमें, या फिर क्या करें, बड़ी की मात्रा भी आ रही है, कहीं कोई और संधि तो नहीं हो जाएगी, बड़ी मात्रा आ रही है। मैम ने तो बोला था trick में अगर बड़ी मात्रा आ जाए जैसे तो भैया तुम दीर्घ संधि लगा देना, तो हमें तो लग रहा है इसमें दीर्घ संधि हो जाएगी। क्या करें क्या ना करें, अब आप असमंजस की स्थिति में हैं, तो भैया असमंजस छोड़ो और सीधे सीधे आ जाओ विसर्ग संधि की trick पे। ठीक है, यानी trick क्या है कि आधा श, श और शा होगा। ठीक है, कहीं पर भी आधा शा, आधा शा या आधा शा दिखे तो भैया विसर्ग संधि आंख बंद करके टिक मार दो। ठीक है, क्योंकि देखो जो उदाहरण यहाँ पर मैंने लिए हुए हैं, मुनीश्वर आधा सा, हरिश्चंद्र आधा सा, नमः धनते नमस्ते आधा सा, तो आपकी 90% विसर्ग संधि में आधा सा ज़रूर आता है। लेकिन ध्यान रखिए ये आधा सा इन तीनों में से कोई भी वाला शा हो सकता है। ठीक है, तो अगर आपको आधा सा दिखाई देता है तो भैया आपकी विसर्ग संधि होने के पूरे पूरे प्रबल संभावना है। तो इस trick को ज़रा सा अपने दिमाग में बैठा लीजिए कि अगर आधा श श सा होता है तो आपकी विसर्ग संधि वहाँ पर हो जाती है। तो फ्रेंड्स, ये मैंने कोशिश की आप लोगों को अपनी तरीके से बताने की कि जो ट्रिक्स मैं यूज़ करती आ रही हूँ, समझती आ रही हूँ और इन ट्रिक्स ने मुझे बहुत हेल्प दी है एग्ज़ाम में और मेरे क्वेश्चंस भी कई बार सही हुए हैं, तो वही मैंने आप लोगों के साथ शेयर करने की कोशिश की है। वीडियो अगर पसंद आया हो, trick आपको अच्छी लगी हो, आपको लगता हो कि हाँ ये आपके लिए कहीं ना कहीं मददगार साबित होगी, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और हाँ, अगर आप हमारे ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं और हमारे ऐसे ही अच्छे नोट्स प्राप्त करना चाहते हैं तो जो हमारा व्हाट्सएप नंबर है उस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर है nine four nine six three six nine three five six. इस नंबर पर कांटेक्ट करके आप हमारे स्पेशल नोट्स को प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही साथ हमारा जो ग्रुप चल रहा है उस ग्रुप से भी आप जुड़ सकते हैं। तो अब बिना किसी देरी के जल्दी से इस नंबर पर कांटेक्ट कीजिए और हमारे स्पेशल ग्रुप से जुड़ जाइए। दोस्तों, फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। मैं जल्दी ही आपके लिए और भी बहुत अच्छी अच्छी ट्रिक्स लेकर आने वाली हूँ, तो प्लीज़ हमारे साथ बने रहिए। मुझे आप किसी भी सोशल साइट पे फॉलो कर सकते हैं, तो प्लीज़ मुझे आप इंस्टाग्राम या TWITTER पर ज़रूर फॉलो कीजिए। तो दोस्तों, फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। मिलेंगे जल्दी ही एक अच्छे वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।